वैशाली के एक सरकारी विद्यालय में दनादन गोलियां चलती हैं। मास्टर साहब लोग और मैडम लोग और जो बच्चे होते हैं वो जल्दी जल्दी बेंच और डेस्क के नीचे जाकर छुप जाते हैं। वहां पर कई मिनट तक अफरा तफरी की स्थिति रहती है। बच्चों को पता नहीं होता कि आगे क्या होगा। सर जी लोग और मैडम जी लोग खुद बेंच और डेस्क के नीचे चुपचाप सहमे हुए बैठ जाते हैं और उसके बाद वहां पर दौड़ा दौड़ा कर एक व्यक्ति को गोली मारी जाती है और उसको मारकर आराम से पहले देखा जाता है कि यह मरा या नहीं मरा। उसके बाद से मारने वाले चुपचाप विद्यालय से निकलते हैं और वहां से चले जाते हैं। यह सब कुछ राजधानी पटना से बिल्कुल सटा हुआ वैशाली और वैशाली के भगवानपुर स्थित एक सरकारी विद्यालय में हो रहा था। और अब जब घटना की पूरी की पूरी जानकारी सामने आई है तब लोगों को याद आ रहा है कि कैसे जब वे लोग किसी बड़े-बड़े खबरों को सुनते हैं कि किसी आतंकी संगठन ने स्कूल में घुसकर हमला कर दिया तो किस प्रकार से हमला होता है। हालांकि यहां पर आतंकी संगठन का कोई मा, कोई मामला नहीं है, लेकिन फिर भी वैशाली के सरकारी विद्यालय में जो हुआ और वहां पर जिस प्रकार का दृश्य उत्पन्न हुआ वह सब कुछ देखकर ऐसा ही लगता है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। यह वीडियो अफजल फर्नीचर के द्वारा प्रायोजित है। अफजल फर्नीचर बिहार का एक ऐसा ब्रांड है जो आपको सबसे कम कीमत में अच्छी फर्नीचर देने का गारंटी देता है। अब जब अब तक अफजल फर्नीचर जहां मुजफ्फरपुर से आपकी सेवा कर रहा था, वहीं अब अफजल फर्नीचर का शोरूम पटना में भी खुल चुका है। पटना में जीरो माइल के पास एचपी पेट्रोल पंप के बिल्कुल बगल में इनका नया शोरूम खुला है। तो आपको कभी मौका मिले कुछ खरीदारी करनी हो तो वहां पर जाइए और खरीदारी कीजिए। बाकी अब हम वापस आते हैं अपने खबर पर। वैशाली से एक खबर आती है कि वहां पर एक सरकारी विद्यालय में दनादन गोलियां चल रही हैं। इसके बाद खबर आती है कि मास्टर साहब लोग और मैडम लोग जो बच्चे थे वो सब लोग डर के मारे जो बेंच होता है, डेस्क होता है, उसके नीचे जाकर छुप गए। कुछ देर के बाद से मामला शांत हुआ, तब मास्टर साहब लोग बाहर निकलते हैं और उसके बाद पता लगाते हैं कि आखिरकार विद्यालय में वाकई में हुआ क्या। तो असल घटना यह है कि कुछ हमलावर एक व्यक्ति को मारने के लिए दौड़ा रहे थे। वह व्यक्ति भागता हुआ सरकारी विद्यालय में घुसता है। सरकारी विद्यालय में वो इसीलिए घुसता है क्योंकि उसको लगता है कि वहां पर इतने सारे बच्चे हैं, वहां पर इतने सारे अध्यापक हैं, वहां पर टीचर हैं, मतलब कि लोग हैं, तो कुल मिलाकर हमलावर हमको छोड़ देगा। लेकिन हमलावर बिना किसी डर के सरकारी विद्यालय के अंदर घुस जाते हैं, धनाधन गोलियां बरसाते हैं। इसके बाद उस युवक के पास जाकर आराम से तसल्ली करते हैं कि वो युवक मरा है या नहीं मरा है। और जब उनको लग जाता है कि अब युवक मर चुका है, तब वे चुपचाप वहीं पर उसको छोड़कर आराम से विद्यालय से बाहर निकलते हैं और फिर अपने रास्ते से चले जाते हैं।
अब तक जो घटना हुई है उसको लेकर जानकारी आई है कि जो पत्नी है मृतक की, वो कह रही है कि जिस व्यक्ति की हत्या हुई है उसके पिता ने ही हत्या करवाई है। पत्नी का कहना है कि इसने दो शादी की थी, पिता रेलवे में नौकरी करते थे, अब वो रिटायर हो चुके हैं। रिटायरमेंट के बाद से पैसा, जमीन, मतलब कि पूरा का पूरा मिलाकर संपत्ति के बारे में कहा जा रहा है कि उसके बंटवारे को लेकर विवाद था और उसी विवाद में पिता ने खुद अपने बेटे को मरवा दिया। यह सब कुछ जिस व्यक्ति की हत्या हुई है उसकी पत्नी बता रही है। फिलहाल सरकारी विद्यालय में घुसकर जिस प्रकार से गोलीबारी हुई, इसको लेकर खूब चर्चा चल रही है कि कोई भी अपराधी, कोई भी बदमाश, इनका मनोबल कितना बढ़ा हुआ है कि सरकारी विद्यालय में घुसकर वहां पर कई सारे टीचर्स हैं, वहां पर मैडम हैं, वहां पर छोटे-छोटे बच्चे हैं, वो सब लोग डर के मारे बेंच और डेस्क के नीचे छुप जाते हैं और सरकारी विद्यालय में घुसकर वो धनाधन गोलियां बरसाते हैं और बाकायदा गोली मारने के बाद आराम से चुपचाप जब तसल्ली कर लेते हैं कि वो व्यक्ति मर गया, तब वे चुपचाप बाहर निकलकर चले भी जाते हैं। पूरा का पूरा मामला वैशाली जिले के भगवानपुर अंतर्गत एक सरकारी विद्यालय का है। फिलहाल इस मामले को लेकर जांच की जा रही है। पुलिस का कहना है कि जांच पड़ताल हो रही है, हम बहुत जल्द जो भी अपराधी होंगे उनको पकड़ लेंगे। बाकी अब दिन प्रतिदिन जिस प्रकार से ये घटना इस प्रकार की बढ़ रही है गोलीबारी की, उस पर आपका क्या कहना है उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो शेयर कीजिएगा। आगे अगर कुछ अपडेट आता है इसमें तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। आप Janta Junction के साथ जुड़े रहिए। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।